नमस्कार, the Nagari news में आपका स्वागत है। मैं हूँ आदित्य आत्रे। केंद्र सरकार के नए hit and run कानून का विरोध पूरे देश भर में हो रहा है और लगातार जो ट्रक ड्राइवर्स हैं, बस ड्राइवर्स हैं और जो टैक्सी ड्राइवर्स हैं, वो लगातार इस कानून का विरोध करते हुए नजर आ रहे हैं। और स्थिति ये है कि देश के अलग-अलग राज्यों के अंदर जो चक्का जाम है उसकी स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। पूरे देश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार, छत्तीसगढ़, यूपी, उत्तराखंड, पंजाब और गुजरात में हालात लगातार बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं और साफ है कि ट्रक ड्राइवर्स इसका विरोध कर रहे हैं और विभिन्न जो ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन है वो इस कानून को वापस लेने की मांग कर रही है। इस कानून के तहत भारतीय न्याय संहिता 2023 में हुए संशोधन के बाद hit and run के मामलों में दोषी ड्राइवर पर 7 लाख रुपए तक का जुर्माना और 10 साल तक की कैद का प्रावधान किया गया है, जिसके बाद ट्रक ड्राइवर्स व बस ड्राइवर्स ने आंदोलन शुरू कर दिया है। मध्य प्रदेश के भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर समेत अन्य शहरों में बसें नहीं चल रही हैं, जबकि राजस्थान में आधे दिन प्राइवेट गाड़ियाँ नहीं चल रही हैं और राजस्थान के अलग-अलग जो जिले हैं उनके अंदर लगातार जो प्रदर्शन है वो देखने को मिल रहा है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो बिलासपुर में ट्रक ड्राइवरों ने सड़क पर वाहन खड़े कर दिए हैं और टायरों पर आग लगा दी है और चक्का जाम कर दिया है। बिहार में की बात करें तो राजधानी पटना समेत अन्य राज्यों के अंदर जो ड्राइवर्स हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। उत्तराखंड और पंजाब और यूपी की बात करें तो यहाँ भी ड्राइवर्स ने चक्का जाम कर दिया है। All India Motors Transport Congress ने hit and run जो कानून है उसको सख्त बताया है और इसका विरोध किया है। संगठन के आह्वान पर चक्का जाम और हड़ताल शुरू हो गई है। All India Motor Transport Congress की अगली बैठक 10 जनवरी को होगी, जिसमें फैसला लिया जाएगा कि अगर सरकार उनकी मांगे नहीं मानती है तो किस तरह राज्य सरकार के सामने अपना पक्ष रखा जाए। All India Motor Transport Congress के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने भी अपना बयान जारी किया है और कहा है कि hit and run कानून के पीछे सरकार का इरादा अच्छा है, लेकिन प्रस्तावित कानून में कई खामियाँ नजर आ रही हैं। इस पर एक बार सरकार को वापस सोचने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि देश की अर्थव्यवस्था में सबसे बड़ा योगदान परिवहन क्षेत्र और ट्रक चालकों का होता है। भारत में इस समय वाहनों की कमी वाहनों की कमी और जो वाहन चालक है उसकी कमी से लगातार देश जूझ रहा है, लेकिन सरकार अगर इस तरह का कानून निकालेगी तो फिर स्थितियाँ और खराब हो सकती हैं। ऐसे में 10 साल की सजा का जो प्रावधान है उसके बाद ट्रक ड्राइवर्स ट्रक ड्राइवर्स हैं उन्होंने नौकरी छोड़ना शुरू कर दिया है। इस हड़ताल का असर सीधा-सीधा आम आदमी पर भी अब देखने को मिल रहा है। जहां राजस्थान की बात करें तो जो पेट्रोल डीजल की सप्लाई है वो यहाँ पर धीरे-धीरे रुकने लगी है और इसके अलावा दूध, सब्जी और फलों की जो आवक है वो भी लगभग लगभग रुक सी गई है। तो ऐसे में जो दाम बढ़ना है शुरू हो चुके हैं। जो जरूरत रोजमर्रा की जो सामान है उनकी जो कीमतें हैं वो लगातार धीरे-धीरे बढ़ रही है।
संगठन का कहना है कि भारत में 28 लाख से ज्यादा ट्रक हर साल लगभग 100 अरब किलोमीटर से ज्यादा की दूरी करते हैं। देश में 80 लाख से ज्यादा ट्रक ड्राइवर्स हैं जो हर दिन जरूरत का सामान एक शहर से दूसरे शहर में ट्रांसपोर्ट करते हैं। हड़ताल के कारण इतनी बड़ी संख्या में ट्रकों के रुकने से इन चीजों की जो किल्लत है उसका सामना अब लोगों को करना पड़ेगा। देखिए, राजस्थान की अगर बात करें तो जो पूर्व जो सरकार थी कांग्रेस, उसमें जो मंत्री थे प्रताप सिंह खाचरियावास, उन्होंने भी अपना एक बयान जारी किया है और इस hit and run जो कानून है इसको काला कानून बताया। उनका कहना है कि हमारी जब सरकार राजस्थान के अंदर थी तो दुर्घटना में घायल होने वाले व्यक्ति को अस्पताल तक पहुंचाने वाले व्यक्ति को यहाँ पर पांच हजार रुपए दिए जाते थे और इस पुरस्कार से कई बार लोगों को नवाजा भी गया है। लेकिन अगर अब इस तरह का कानून आएगा तो कोई भी घायल व्यक्ति को जो अस्पताल है वो नहीं पहुंचाएगा। तो ऐसे में अब कांग्रेस ने सीधे-सीधे चेतावनी दी है कि अगर सरकार इस कानून में संशोधन नहीं करती है तो फिर सड़कों पर विपक्ष भी उतर जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए the Nagari news के साथ।